हेलो फ्रेंड्स बहुत-बहुत स्वागत एक बार फिर से मैं हूँ विश्व हूँ तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Microsoft PowerPoint में Slides के अंदर Border कैसे बनाते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने यह Blank Slide जो है वो ली है अगर हमें यहां Border बनाना है तो हमको इसके लिए जाना है उपर की Ribbon में Insert Tab पर यह देखी यह है Insert Tab इस पर क्लिक कर दीजिए Insert Tab में हमें यह Shapes का Option मिलता है इसके Drop Down पर क्लिक करिए और यहां से यह वाला Rectangle वाला जो Shape है यह Select कर लीजिए तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह Plus Sign ऐसे बन करके आ जाएगा अब अपने हिसाब से यहां पर एक Border आप Draw कर लीजिए ठीक है इसको थोड़ा सा आपको Adjust करना पड़ेगा इसको थोड़ा साम अपने हिसाब से एड़ेस कर दे रहे है ठीक है तो यह हमको पहले ऐसे ड्रा करना है उसके बाद इसको Select रहने दीजिएगा और उपर एक नया टैब आपको मिलता है Shape Format का यह देखिए ठीक है इस पर आपको नीचे देखिए Shape Outline का Option मिलता है ठीक है इसक आपको right side में बहुत सारे option मिलेंगे हमको क्या करना है जो border की जो मोटाई है वो थोड़ी सी पढ़हा देनी है तो हम थोड़ा सा यहां पर जो इसकी width है वो पढ़हा देते है तो हम 4 is to half PT जो है यह Select कर लेते है इसको Select कर लीजिए वापस से जाए Shape Outline पर चीक है यह हम वाप यह देखिए यह जो white color है इस पर हम प्लिक करतेंगे उसके बाद हमें अकी बार क्लिक करना है Shape Fill पे ठीक है Shape Fill के इस drop down पर क्लिक करिए और यहां से No Fill आप Select कर लीजिए यह No Fill का option दिख रहा है इस पर जैसे ही आप प्लिक करेंगे तो यह देखिए border आपका बन करके आ गया है